दोस्तों नमस्कार, अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का खाता आपके पास है और आप mobile number change करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप देखते रहिए, आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगा। क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में बिल्कुल नया प्रोसेस आ चुका है mobile number change करने का, पुराना प्रोसेस समाप्त हो चुका है। अब यहाँ पे आपको अगर mobile number change करना है या अपडेट करना है, New Process के साथ आपको अपडेट करना पड़ेगा। तो चलिए हम आपको New Process के साथ बताते हैं किस तरह से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट में mobile number change किया जाता है। तो इस वीडियो में आप बने रहिए, हम आपको डिटेल में जानकारी देंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप गूगल क्रोम ओपन करेंगे और यहाँ पे आप टाइप करेंगे Online SBI। तो इस वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे। डायरेक्ट वहाँ से क्लिक करके आप इस पेज पे आ सकते हैं, जो कि ऑफिशियल पेज है एसबीआई का इंटरनेट बैंकिंग का। तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यू टू लॉगिन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूज़र नेम इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड इंटर करेंगे। ये जो कैप्चा देख रहे हैं इस बॉक्स को यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देंगे और लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद तो आपके रजिस्टर mobile नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड। तो यहाँ पे आप इंटर करेंगे। इसके बाद सबमिट बटन पे आप क्लिक कर देंगे। हम ओटीपी दे चुके हैं, सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे और ऐसा करने के बाद आपके सामने में देखिए इंटरनेट बैंकिंग ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा नेट बैंकिंग जो है ओपन हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा स्टेटमेंट यहाँ पे दिखाया जा रहा है और व्यू बैलेंस चेक करने का ऑप्शन दिखाया जा रहा है। अगर आपको mobile number change करना है SBI Account का तो यहाँ पे देखिए थ्री लाइन है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए my account and profile पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो इस पेज को आप ऊपर करेंगे। ऊपर करने के बाद यहाँ पे देखिए प्रोफाइल का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद फिर से इस पेज को ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं my profile है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपका प्रोफाइल पासवर्ड मांगा जाएगा, तो यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड यहाँ पे इंटर करेंगे, सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में देखिए पूरा प्रोफाइल आपका खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपका सारा कुछ डिटेल यहाँ पे दिखाया जाएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका फर्स्ट नाम है, लास्ट नाम है, एड्रेस है, सिटी है, स्टेट है, जिप है, उसके बाद कंट्री है, डेट ऑफ बर्थ है, उसके बाद डिस्प्ले पे जो नाम है आपका खाता में वो नाम है, पैन कार्ड नंबर लिंक है, आधार नंबर लिंक है, ईमेल आईडी। तो यहाँ पे फाइनली आता है फ़ोन नंबर। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि change mobile number through branch, तो आप एक तो ब्रांच से mobile number change कर सकते हैं, जो कि केवाईसी वाला फॉर्म आता है उसमें mobile नंबर आप अपडेट कर सकते हैं ब्रांच में जाके जहां पे आपने खाता खुलाया है। दूसरा तरीका है change mobile number domestic only through ATM के द्वारा आप कर सकते हैं, यानी कि इंडिया के किसी भी एटीएम में आप जो है mobile number change कर सकते हैं।
तो ये फाइनली हम दूसरा तरीका अपनाने वाले हैं, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पहला जो ऑप्शन है change mobile number through branch, तो आपको ब्रांच विजिट करना पड़ेगा, वहाँ पे फॉर्म सबमिट करके आपको mobile number update करना पड़ेगा। तो यहाँ पे change mobile number domestic only through ATM पे हम क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का पेज आएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस पेज को थोड़ा सा ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनल डिटेल में mobile number update यहाँ पे दिखाया जा रहा है। उसके बाद क्रिएट रिक्वेस्ट, कैंसिल रिक्वेस्ट और स्टेटस, तो आप यहाँ पे दोनों चीज़ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। क्रिएट रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं और कैंसिल रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं और स्टेटस भी आप देख सकते हैं। तो इस पेज को हम थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटर न्यू mobile नंबर। तो जो भी आप mobile नंबर रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। आप इस वाले बॉक्स पे यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद रिपीट mobile नंबर, जो आप यहाँ पे mobile नंबर रखें वही आपको यहाँ पे भी mobile नंबर रखना पड़ेगा इस वाले बॉक्स में। इसके बाद ये आप यहाँ पे सबमिट करेंगे, जो अपडेट कराना चाहते हैं वही आप दोनों बॉक्स में इंटर करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे फटाफट इंटर कर देते हैं। उसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जो हम अपडेट कराना चाहते हैं वो mobile नंबर हम दे चुके हैं। सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद verify and confirm your mobile number पे क्लिक कर देंगे, यानी कि ओके वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं personal detail mobile number update. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं I R A T A internet banking request approved through ATM. तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे और प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस पेज को ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद ये अकाउंट नंबर है, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। इसके बाद जो आपका एटीएम कार्ड एक्टिवेट होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, कन्फर्म वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद एक नया पेज आपके सामने में खुलेगा। इसके बाद मंथ और ईयर आपको एक्सपायरी इंटर करना है। उसके बाद कार्ड होल्डर नेम यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद जो आपके एटीएम का पिन है वो आपको यहाँ पे इंटर करना है। ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस बॉक्स को यहाँ पे इंटर करना है। इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने में एक नया पेज खुलेगा, जिसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया है कि success reference number status success और टाइम ऑफ वैलिडेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी आपका टाइम दिया गया है इस टाइम के दौरान आपको यहाँ पे जाना है। इसके एसएमएस में आ जाना है। एसएमएस में आने के बाद यहाँ पे देखिए एसबीआई की तरफ से एक एसएमएस भेजा गया है। तो ये जो रेफरेंस नंबर आपको मिला है मैसेज में, तो ये रेफरेंस नंबर को कहीं पे आप पेपर पे नोट कर लीजिए। और यहाँ तक प्रोसेस करने के बाद अब आपको एटीएम में जाना है। तो चलिए एटीएम में स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। यहाँ पे एटीएम में आ चुके हैं और एटीएम में आने के बाद स्वाइप, चलिए हम यहाँ पे अपने कार्ड को कर लेते हैं। करने के बाद यहाँ पे आपको दो सेकेंड वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पे आप लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर देते हैं। तो इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे कोई भी दो डिजिट आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे करने के बाद आपको जो एटीएम का पिन है वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। तो चलिए हम अपना जो है एटीएम का पिन यहाँ पे इंटर कर चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन सर्विस का। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आपको सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और ऐसा करने के बाद आपके सामने में अदर्स का एक ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे अदर्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। ऐसा करने के बाद यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग का एक आपको ऑप्शन मिलेगा ऊपर में, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इंटरनेट बैंकिंग वाले ऑप्शन पे। तो ऐसा करने के बाद जो आपका 10 डिजिट का रेफरेंस नंबर मिला है एसएमएस के द्वारा, वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे 10 डिजिट का रेफरेंस नंबर यहाँ पे इंटर कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे करेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं योर ट्रांजैक्शन प्रोसेस, तो प्लीज़ वेट। तो एक या दो सेकेंड आपका प्रोसेस होने में समय लग सकता है। उसके बाद यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ताकि आपका कंफर्मेशन हो जाए। तो चलिए हम यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे अकाउंट टाइप यहाँ पे करेंगे तो मेरा सेविंग है, सेविंग पे क्लिक कर देंगे। और ऐसा करने के बाद यहाँ पे आपका जो है ट्रांजैक्शन प्रोसेस हो रहा है, प्लीज़ वेट। तो आप एक से दो सेकेंड यहाँ पे भी रुकेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको स्लिप दे दिया जाएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। आपका जो है मोबाइल नंबर बिल्कुल पूरी तरीके से चेंज या अपडेट हो चुका है। तो आप इस तरह से जो है अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मोबाइल नंबर बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। तो आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं। तो फिर मिलते हैं किसी एक और नए शानदार इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।